अभी तीसरी ब्लू बुलेट जो सीधा दिल पे लगते हुए हमारे काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसको कॉन्सेप्ट वाइज समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम समझते हैं। Let the resistance of an electrical components remains constant. अभी एक सर्किट है, मान लीजिए आपके दिमाग में पूरी सर्किट बना लीजिए जिसमें एक बल्ब लगा हुआ है, एमीटर लगा हुआ है, सेल लगा हुआ है, की लगी हुई है और वोल्ट मीटर भी आपको लगाना है तो लगा लीजिए। Let the resistance of an electric components remains constant. उस इलेक्ट्रिक सर्किट में जो रेजिस्टेंस आप यूज कर रहे हो उसको कांस्टेंट रखिए, उसको चेंज नहीं करना है। While the potential difference across the two ends of the component decreases to half of its former value. मान लीजिए शुरुआत में आप 6 वोल्ट यूज कर रहे हो, 4 सेल यूज कर रहे हो, तब जाके इलेक्ट्रिक करंट कुछ आ रहा है। अभी आप 4 सेल की जगह 2 सेल यूज कर रहे हो तो इलेक्ट्रिक करंट में क्या फर्क पड़ेगा ये आपको बताना है। आप में से कुछ बच्चों ने तो बता भी दिया होगा कि वोल्टेज आधा होता है तो करंट भी आधा हो जाएगा, तो यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर भी क्योंकि हमें मार्क्स खींचने हैं when we are writing the exams, तो इसको कुछ इस तरीके से लिखेंगे। When the potential difference is halved, जब भी पोटेंशियल डिफरेंस को हम हाफ कर, हाफ कर देंगे तो current through the component also decreases to half of its initial value, तो करंट भी उससे आधा हो जाएगा। This is according to the Ohm's law which is equal to V is directly proportional to I. तो I is equal to V upon R, V is equal to I R, हमने जो फॉर्मूला किया था उसी के हिसाब से। अभी इसी फॉर्मूला में वोल्टेज को अगर हाफ कर देते हैं, now potential difference reduce to half keeping the resistance constant, resistance में कोई भी फर्क नहीं ला रहे, तो न्यू वोल्टेज बनेगा। मान लीजिए न्यू वोल्टेज बनता है वी डैश, तो it is equal to V upon two, क्योंकि वोल्टेज को हमने हाफ किया है, रेजिस्टेंस हमें सेम ही रख रहे हैं। तो इसी फॉर्मूला में नया वोल्टेज है वी अपॉन टू और रेजिस्टेंस है सेम टू सेम, तो ये 2 जो न्यूमरेटर में है वो डिनोमिनेटर में चला गया, one upon two V upon R, V upon R is equal to I, तो यहाँ पे आई रख दिया। तो जो नया करंट है वो पुराने करंट से आधा हो जाएगा। इसी तरीके से आप इसको प्रूव कर सकते हैं। तो अभी हम आगे बढ़ेंगे फोर्थ क्वेश्चन की ओर, जो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है।